अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ सभी खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही स्पेशल, बहुत ही Healthy और टेस्टी खमन ढोकले की रेसिपी लेकर आई हूँ। ये ढोकला नाश्ते के लिए भी बहुत अच्छा ऑप्शन है और आप रमज़ान की अफ्तारी में भी इसे बनाकर खा सकते हैं। काफ़ी Healthy है, फ्लफ़ी है और टेस्टी है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। ढोकला बनाने के लिए हमने यहाँ पर ली है आधा कप उड़द दाल। ये बिना छिलके वाली उड़द दाल है। आधा कप चना दाल ले लेना है। एक कप हमने राइस ले लिया है, चावल ये किसी भी वैरायटी का आप ले सकते हैं। इन चीज़ों को हमें पानी से तीन से चार बार अच्छी तरह से धो लेना है। अच्छी तरह से क्लीन कर लेने के बाद हम इसे पानी डालकर रात भर के लिए सोक करेंगे। ओवरनाइट भिगा देने से ये बहुत सॉफ्ट हो जाएंगे। आप ये सारी चीज़ों को कटोरी से भी नाप सकते हैं, सिर्फ इसके रेशो का ध्यान ज़रूर रखिएगा। अब यहाँ पर एक बोल लेंगे जिसमें हमें आधा कप पोहा लेना है। इसे भी तीन से चार पानी से अच्छी तरह से धो लेना है। फिर हम इसे भी ओवरनाइट सोक करेंगे। इन चीज़ों को भिगा दिया है, रात भर भीग चुकी हैं सारी चीज़ें। आप देख सकते हैं एकदम सॉफ्ट हो गई हैं ये। अब इन्हें एक जार में ट्रांसफ़र करेंगे और इन्हें बारीक पीस लेंगे। पीसने के लिए सिर्फ एक चौथाई कप पानी का इस्तेमाल किया है, वो भी यही फर्मेंटेड वाला। और यहाँ पर आधा कप दही डाला है। दही डालने से ढोकले बहुत ही सॉफ्ट और फ्लफ़ी बनते हैं। बैटर पिस जाए फिर उसे एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। बर्तन थोड़ा बड़ा ही लेना है। फिर जो पोहा हमने ओवरनाइट सोक किया है वो पोहे को भी हम पीस लेंगे। अब जो बची हुई हमारी भीगी हुई दाल और राइस बची हुई है वो भी इसमें डालकर हम पोहे के साथ ही पीस लेंगे। थोड़ा बहुत पानी ऐड कीजिएगा, ज़्यादा नहीं करना है। अब ये हमारा पोहा भी पिस के तैयार हो गया है। इसे हम बैटर में अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं। देखिए आप कंसिस्टेंसी इसकी, ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा है ना बहुत पतला है, बिल्कुल ठीक है लेकिन बैटर इसका। अब हमें एक पैन में लेना है एक टेबल स्पून ऑयल, आधा चम्मच के लगभग हम राई ऐड करेंगे, सरसों। फिर इसमें बारीक कटा हुआ ग्रीन प्याज, हरा प्याज जो लगभग तीन चौथाई कप है। उसके बाद हम इसमें एक कप भर के हरी वाली मेथी को भी कट करके ऐड कर देंगे। उसके बाद हमें इसमें एक चौथाई कप के लगभग हरा लहसुन भी बारीक कट करके ऐड कर देना है। आधा चम्मच हल्दी पाउडर भी इसमें डाल देंगे जिससे बहुत अच्छा कलर आएगा। इन चीज़ों को हल्का सा हम सौटे करेंगे। ये चीज़ें बहुत ज़्यादा नहीं पकानी है हमें, हल्का सा सौटे करना है बस, थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। दो से तीन मिनट के लिए पकाने के बाद इन चीज़ों को ऐड कर देते हैं। ये सब डालने से बहुत ही Healthy और टेस्टी बनके तैयार होता है ढोकला। अब इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे, एक चम्मच मैंने लिया है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं। और इसे हाथों की मदद से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। हाथों से जब आप इसे मिक्स करेंगे तो इसमें फर्मेंटेशन अच्छा आता है।
इसलिए हमें हाथों से ही मिक्स करना है, लेकिन हाथ अच्छी तरह से पहले धो लीजिए, उसके बाद मिक्स कीजिए। अब इसे मिक्स कर लेते हैं और फिर ओवरनाइट के लिए आप इसे छोड़ दीजिए फर्मेंट होने के लिए। और ठंड के दिनों में तो ओवरनाइट में भी फर्मेंट नहीं हो पाता है, ज़्यादा रखना पड़ता है इसे, लगभग पंद्रह घंटे रखने पड़ते हैं। तो अगर आपके पास इतना टाइम नहीं है तो आप इसे चार घंटा रखिए और फिर आप इसे चार घंटे बाद भी बना सकते हैं। वो कैसे बनाना है मैं आपको बताती हूँ। मैंने अभी इस बैटर को आठ घंटे रखा है। आप देख सकते हैं इसमें बबल्स आ गए हैं, हल्का सा फर्मेंट हो चुका है ये। अगर आप चार घंटे रखकर इसे बनाते हैं तो आधे आधे पार्ट में आप इसे अलग-अलग कर लीजिए और एक थाली ले लेते हैं हम इस तरह की, या फिर आपके पास अगर ढोकला का मोल्ड है तो आप वो भी ले सकते हैं और इसे ग्रीस कर देते हैं ऑयल से। उसके बाद जो आधा बैटर हमने अलग किया है उसमें हम इनो फ्रूट सॉल्ट डालेंगे एक चम्मच और थोड़ा सा पानी डालेंगे। फिर आप देखिए कि रिएक्शन होती है इसमें, बिल्कुल बबल्स आने लगते हैं और इसे अच्छी तरह से आप मिक्स कर दीजिए। पूरा झाग बन जाएगा, ढोकले का जो घोल है बिल्कुल फ्लफ़ी हो जाएगा आपका। एक ही डायरेक्शन में आप मिक्स कीजिएगा, इस बात का ज़रूर ध्यान रखिए। अब इस प्लेट में जो थाली हमने ली है ग्रीस करके उसमें ये बैटर को ट्रांसफ़र कर देते हैं। ऊपर से थोड़ी सी जगह छोड़ेंगे, एकदम फुल नहीं भरना है हमें थाली। यहाँ पर मैंने स्टीमर मेरा गर्म कर लिया है, आप किसी भी तरह का स्टीमर जो आपके पास हो वो यूज़ कर सकते हैं। अब ये थाली को इस पर प्लेस कर देंगे और ऊपर से ढक्कन लगाकर हम इसे तेज़ आंच में 10 मिनट और धीमी आंच में 15 मिनट के लिए कुक होने देंगे। 15 मिनट के बाद गैस की फ्लेम को ऑफ़ करेंगे, लेकिन ढक्कन नहीं खोलना है। जब तक वो पक रहा है हम चटनी की तैयारी कर लेते हैं। चटनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है थोड़ा हरा धनिया। यहाँ पर हरा लहसुन का जो वाइट पार्ट है वो ही मैं यूज़ कर रही हूँ, अगर हो तो ठीक है, नहीं तो आप लहसुन भी ले सकते हैं चार से पाँच कली। तीन हरी मिर्चें ली हैं, दो टेबल स्पून मैंने भुना हुआ नारियल लिया है और एक ही टेबल स्पून मैंने लिया है भुनी हुई मूंगफली, या फिर आप शेंगदाना भी बोल सकते हैं। एक चम्मच ज़ीरा लिया है और एक चौथाई कप से थोड़ा कम मैंने ले लिया है दही खट्टा वाला। थोड़ा सा स्वाद के अनुसार आप नमक ऐड कीजिए। इसे मिक्स करके पीस लीजिए अच्छी तरह से। हमारी हरी हरी बढ़िया टेस्टी सी चटनी बनके तैयार है। इस चटनी को अभी साइड में रखते हैं। अब यहाँ हम चेक कर लेते हैं हमारा ढोकला पका है या नहीं। गैस की फ्लेम को ऑफ़ करके पाँच मिनट तक हमने ठंडा होने दिया है। उसके बाद हम इसे चेक कर रहे हैं। इसे टूथपिक से चेक कर लेते हैं। टूथपिक हमारी बिल्कुल ड्राई बाहर निकल रही है, मतलब ढोकला पक के तैयार है। अब हम तड़के की तैयारी करते हैं। सबसे पहले हम चटनी को तड़का दे देते हैं। उसके लिए हमने यहाँ पर ली है एक टीस्पून ऑयल, आधा टीस्पून हमने राई ली है सरसों के दाने, और दो हमने सूखी लाल मिर्चें ली हैं। इन्हें हल्का सा पकने देंगे। उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा करी पत्ता ऐड करेंगे और गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। तड़के को चटनी पे ऐड कर देते हैं। ये देखिए हमारी ग्रीन वाली चटपटी चटनी बनके तैयार है।
अब उसी पैन में ढोकले को भी हम तड़का देंगे। तड़का तैयार करने के लिए मैंने एक टेबल स्पून भर के ऑयल लिया है, एक चम्मच राई, तीन से चार हरी मिर्चियों को कट करके लिया है। थोड़ा सा नमक ज़रूर ऐड कीजिएगा तड़के में। उसके बाद इसमें मैंने एक टेबल स्पून तिल्ली डाली है। तिल ऐड करने से बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होता है तड़का। अब इसमें करी लीव्स डाल देंगे कुछ पंद्रह से बीस पत्ते और गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। तड़के को ढोकले पर हम ऐड कर देते हैं। ये तड़का डाल देने से ढोकला बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होता है। ये रेसिपी बहुत ही ज़बरदस्त बनके तैयार होती है। अब तड़के को अच्छी तरह से ढोकले पर हम स्प्रेड कर देते हैं। ढोकले को कट करने के लिए सबसे पहले हम प्लेट से इस तरह से उसकी एजेस रिमूव कर देंगे नाइफ़ की मदद से, छुरी की मदद से। फिर इसे हम कट करेंगे। इसे हम स्क्वायर शेप में काट रहे हैं। उसके लिए पहले इस तरह से सीधा सीधा कट करने के बाद फिर ढोकले को टर्न करके हम दूसरे साइड से भी इसी तरह से कट कर लेंगे। इसका एक पीस मैं आपको उठाकर दिखाती हूँ। कितना फ्लफ़ी और कितना ज़बरदस्त बनके तैयार हुआ है ढोकला। हमारा बहुत ही टेस्टी और बहुत ही सॉफ्ट Khaman dhokla बनके तैयार है। आप देख सकते हैं। रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको ये कैसी लगी। चलिए मिलते हैं फिर से मज़ेदार रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।